पैग़ंबर-ए-इस्लाम की शान में अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने वाली भाजपा प्रवक्ता नुपूर शर्मा के खिलाफ Raza Academy ने मुंबई में FIR दर्ज कराई है। पुलिस कमिश्नर के निर्देश पर पायधुनी पुलिस स्टेशन में आईपीसी की धारा दो सौ पंचानवे ए, एक सौ तिरपन ए और 505 बी के तहत केस दर्ज किया गया है। नुपूर शर्मा ने टाइम्स नाउ की लाइव डिबेट में पैग़ंबर-ए-इस्लाम को लेकर अमर्यादित बातें बोली थीं। अल्ट न्यूज़ के मुहम्मद ज़ुबैर ने फैक्ट चेकिंग के बाद वीडियो शेयर किया तो हंगामा खड़ा हो गया। मुस्लिम समाज ने एक सुर में इसकी तीखी आलोचना करते हुए नुपूर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग उठाई है। Raza Academy, जो कि सुन्नी बरेलवी मुसलमानों का एक संगठन है, उसके अध्यक्ष मोहम्मद सईद नूरी ने मुंबई पुलिस कमिश्नर को एक शिकायती पत्र देकर कार्रवाई की मांग की, जिसका संज्ञान लेते हुए पुलिस ने नुपूर के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है और अब उनकी गिरफ्तारी की मांग की जा रही है। एकेडमी ने कहा कि मुसलमानों को लेकर हेट स्पीच अनकंट्रोल है। पैग़ंबर-ए-इस्लाम से लेकर धार्मिक इदारों तक लगातार भड़काऊ बयानबाजी की जा रही है, जो किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं है। नुपूर शर्मा का बयान साफ तौर पर हेट स्पीच है और उन्हें फौरन गिरफ्तार किया जाना चाहिए। ये घटनाक्रम ऐसे वक्त में सामने आया है जब ज्ञानवापी मस्जिद, मथुरा की शाही ईदगाह और लखनऊ की टीले वाली मस्जिद और दूसरे धार्मिक स्थलों पर पूर्व में मंदिर होने के दावे किए जा रहे हैं। यहाँ तक कि ये दावा दरगाह अजमेर शरीफ की ख्वाजा गरीब नवाज तक जा पहुंचा है, जिसको लेकर मुस्लिम समुदाय में पहले से ही आक्रोश था और अब पैग़ंबर-ए-इस्लाम को लेकर बेहद घटिया भाषा ने इसे और भड़का दिया है। अजमेर, मथुरा और काशी को लेकर Ala Hazrat के संगठन Jamat Raza e Mustafa के उपाध्यक्ष Salman Hasan खान ने मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री को एक पत्र लिखा है। जमात ने कहा कि ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह को मंदिर बताना या दूसरे धार्मिक स्थलों पर ऐसे दावे करना ये मुसलमानों की आस्था को ठेस पहुंचाना है। ऐसे झूठे दावे करके मुसलमानों के जज्बातों से खेला जा रहा है। ये देश को दंगों की आग में झोंकने की एक साजिश है। ऐसी बयानबाजी करके लगातार माहौल बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। कुछ लोग इबादतगाहों और दरगाहों को निशाना बना रहे हैं। इनकी कोशिश है कि समाज का भाईचारा छिन्न भिन्न हो जाए। ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह करीब 900 साल पुरानी है। सभी धर्मों के लोग यहाँ हाजिरी देते हैं, लेकिन इस विश्वविख्यात दरगाह को भी विवादों से जोड़ा जा रहा है, जो किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं है। सरकार से हमारी गुजारिश है कि ऐसे लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। आपको बता दें कि इन घटनाक्रमों को लेकर मुस्लिम समाज के धार्मिक और सामाजिक संगठनों की तरफ से कड़ी नाराजगी सामने आई है। सरकार और पुलिस प्रशासन से कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। इतना ही नहीं, टाइम्स नाउ और उसकी पत्रकार नबिका के खिलाफ भी ट्विटर पर गुस्सा नजर आ रहा है और चैनल इनकी डिबेट को मुस्लिम समाज के खिलाफ नफरत फैलाने का मंच बताकर भर्त्सना की जा रही है। आपको बता दें कि कोई पहला मौका नहीं है जब लाइव डिबेट में मुस्लिम समुदाय के पैगंबर या उनको लेकर इस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया गया हो। इससे पहले भी कई बार ऐसी चीज़ें देखने को मिलती रही हैं जिसमें मुस्लिम समाज को लेकर हेट स्पीच सामने आती रही है, लेकिन इस बार पैग़ंबर-ए-इस्लाम को लेकर एक लाइव डिबेट में ये बातें बोली गई हैं तो जाहिर है कि न्यूज़ चैनल के खिलाफ भी लोगों का आक्रोश है जो सामने आ रहा है।